नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं tech unboxing. और गाइज आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट जो है एक gaming router. और गाइज ये है Asus का RT-AX82U gaming router और ये रहा उसका रिटेल पैकेजिंग। गाइज इस पर्टिकुलर राउटर में आपको देखने मिलता है wifi 6। जी हाँ गाइज, ये डुअल बैंड wifi 6 router है जो बेस्ड है यहाँ पे 160 मेगाहर्ट्ज बैंडविड्थ के साथ। मतलब यहाँ पे जो वाईफाई स्पीड्स है वो आपको काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है। उसी के साथ ये AI mesh compatible router है और प्लस यहाँ पे आपको गेम बूस्ट मोड भी देखने मिलता है मोबाइल गेमिंग के लिए। और प्लस इसकी जो डिज़ाइन है भाई वो कम्प्लीटली फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन आपको देखने मिलेगी, जिसमें जो ये राउटर है लिटरली एक एलियन spacecraft जैसे दिखता है। और प्लस इसमें आपको RGB lighting देखने मिलती है जिसे आप कस्टमाइज कर सकते हो इसके एप्लीकेशन में जाके, और ढेर सारे और भी फंक्शनैलिटीज है। सो यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते, डायरेक्टली हम करते हैं इसकी unboxing. सो यहाँ पे बॉक्स के आगे की तरफ आपको Asus की ब्रांडिंग देखने मिलती है और ये है RT-AX82U router जो है wifi 6 gaming router. और यहाँ पे इसमें आपको mobile game mode, life time free security, WiFi system जो बेसिकली AI mesh है और वो एक्चुअल राउटर की इमेज यहाँ पे दी है। बॉक्स के साइड में यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं उसके कुछ स्पेसिफिकेशन और पैकेजिंग कंटेंट। और इसमें मेमोरी जो प्रोवाइड की है वो है 256 MB की फ्लैश स्टोरेज और 512 MB की DDR3 RAM। और पीछे की तरफ यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं उसके कुछ एडिशनल स्पेसिफिकेशन जैसे कि mobile boost mode, AI protection pro और कई सारे और फीचर्स जिसे हम वीडियो में देखेंगे। तो जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं आप देख सकते हो काफी बढ़िया पैकेजिंग आपको देखने मिलती है। सो सबसे पहले यहाँ पे उन्होंने यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड इसका प्रोवाइड किया है। उसी के साथ नीचे की तरफ आपको वो एक्चुअल gaming router देखने मिलता है। तो इनिशियल फर्स्ट इंप्रेशंस काफी लाइट वेट ये फील हो रहा है, तो इसे फिलहाल हम रखते हैं साइड में। और फिर यहाँ पे आपको देखने मिलता है उसका चार्जिंग ब्रिक जो यहाँ पे आता है एडिशनल मल्टीपल अडाप्टर्स के साथ। और उसी के साथ यहाँ पे उन्होंने RJ45 cable भी प्रोवाइड की है। एंड गाइस that's it, यही सारी चीजें आपको बॉक्स के अंदर देखने मिलती है। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ इसके बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे कंप्लीटली हाई क्वालिटी प्लास्टिक आपको देखने मिलता है और यहाँ पे जो कलर उन्होंने प्रोवाइड किया है वो है मैट ब्लैक कलर। उसी के साथ आगे की तरफ यहाँ पे आपको LED light का सेगमेंट उन्होंने प्रोवाइड किया है जो कंप्लीटली इसे एक फ्यूचरिस्टिक सा लुक देता है, स्पेशली एक एलियन spacecraft जैसा ही लुक यहाँ पे आप बोल सकते हो। और पीछे की तरफ यहाँ पे उन्होंने 4 एंटीनास प्रोवाइड किए जो है नॉन रिमूवेबल एंटीनास। और आगे की तरफ यहाँ पे LED lights उन्होंने प्रोवाइड किए जिसमें आपको power LED light, 2.4 GHz, 5 GHz की LED light indications देखने मिलती है। सेंटर में आपको एक बटन देखने मिलता है जिसकी हेल्प से आप LED को टर्न ऑन टर्न ऑफ कर सकते हो। पीछे की तरफ यहाँ पे आपको देखने मिलता है पावर का इनपुट, पावर स्विच देखने मिलता है, USB 3.1 generation 1 port उन्होंने प्रोवाइड किया है, 4 लैन पोर्ट्स देखने मिलते हैं, वैन पोर्ट प्रोवाइड किया है, WPS का बटन और रीसेट का बटन देखने मिलता है। सो गाइस सबसे पहले यहाँ पे हम करते हैं इसे सेटअप। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो लैन केबल है हमने इसमें प्लग इन कर दी है। और यहाँ पे सबसे पहले आपको जाना है router.asus.com पे, जहाँ पे आपको इसके सारी चीज़ें सेटअप करनी है।
जैसे कि वाईफाई नेम हो गया या फिर पासवर्ड हो गया। तो हमने ऑलरेडी इसमें सारी चीज़ें सेटअप कर दी थी। और भाई यहाँ पे जो हम लोग इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं उसकी जो स्पीड है वो है 300 Mbps upload and download. और यहाँ पे हम एप्लीकेशन से स्पीड टेस्ट करेंगे और आप देख सकते हो यहाँ पे जो डाउनलोड स्पीड है हमें ऑलमोस्ट 300 Mbps की मिली और जो अपलोड स्पीड है वो मोर देन 300 Mbps की मिली। सो भाई ये है कमाल इस पर्टिकुलर wifi 6 router का, जहाँ पे इसकी मैक्सिमम स्पीड जा सकती है 5400 Mbps। जी हाँ, आपने सही सुना, ऑलमोस्ट 5 Gbps plus यहाँ पे आपको इंटरनेट स्पीड देखने मिलने वाली है, जो बहुत ही कमाल की है। और प्लस गाइस जैसे मैंने पहले ही बताया आपको 160 मेगाहर्ट्ज़ बैंडविड्थ के साथ आता है। सो भाई जो वाईफाई स्पीड्स है वो काफ़ी किलिंग यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। प्लस गाइस यहाँ पे इसका एक डेडिकेटेड एप्लीकेशन भी आपको देखने मिलता है, मोबाइल एप्लीकेशन। सो यहाँ पे मैं आपको इसका शॉर्ट डेमो बताऊंगा। तो सबसे पहले एप्लीकेशन में आप देख सकते हो यहाँ पे जो राउटर है वो इंटरनेट के साथ कनेक्टेड है और यहाँ पे आपको AI mesh WiFi system का मेन्यू विजिबल हो जाता है। उसी के साथ स्टेटस के मेन्यू में आप देख सकते हो ऑरा RGB light यहाँ पे आपको विजिबल हो जाती है, करंट लाइटिंग, जिसे आप कस्टमाइज कर सकते हो। नेक्स्ट मेन्यू में रियल टाइम ट्रैफिक मॉनिटरिंग आपको देखने मिलता है। उसी के साथ यहाँ पे जितने भी सारे वाईफाई कनेक्शन है वो आपको विजिबल हो जाएंगे, जैसे कि 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ करंटली ये एमिट कर रहा है। और नेक्स्ट इसमें इसका CPU and RAM consumption आप मॉनिटर कर सकते हो। और यहाँ पे जो कनेक्टेड क्लाइंट्स है, मतलब कितने डिवाइसेस कनेक्टेड है वो आपको यहाँ पे विजिबल हो जाते हैं। और यहाँ पे आपको देखने मिलता है इसका गेम बूस्ट मोड, जिसे हमने टर्न ऑन रखा है, जिसकी हेल्प से आपको काफ़ी कम पिंग में आप इसकी हेल्प से गेमिंग कर सकते हो। फिर यहाँ पे डिवाइसेस के मेन्यू में आप देख सकते हो जो डिवाइसेस है वो आपको विजिबल हो जाते हैं। और यहाँ पे फैमिली मोड में आप प्रोफाइल मैनेज कर सकते हो, बेसिकली कस्टमाइज कर सकते हो किड्स के लिए या फिर अडल्ट्स के लिए। और सेटिंग्स के मेन्यू में यहाँ पे आपको ढेर सारे सेटिंग्स देखने मिलते हैं, जैसे कि AI mesh, AI protection, diagnostics, parental control, gaming, QoS, WiFi। और प्लस गाइस सबसे इंटरेस्टिंग फीचर मतलब connect with Alexa. So basically आप एलेक्सा के साथ इसे कनेक्ट कर सकते हो। सो गाइस जैसे आपने इस एप्लीकेशन को देखा, इस एप्लीकेशन की हेल्प से आप कई सारी चीज़ें इसमें कस्टमाइज कर सकते हो। और एडवांस लेवल के कस्टमाइजेशंस के लिए आपको जाना है router.asus.com पे, जहाँ पे आप इसमें कई सारे एडिशनल सेटअप कर सकते हो। सो गाइस ये जो कंपैटिबिलिटी उन्होंने दी है कि आप डेस्कटॉप से भी इसे सेटअप कर सकते हो या फिर मोबाइल एप्लीकेशन की हेल्प से भी, वो काफ़ी बढ़िया बात है। और प्लस गाइज इसमें आपको देखने मिलता है गेम बूस्ट मोड। सो यहाँ पे जो मोबाइल एप्लीकेशन है या फिर जो डेस्कटॉप है उसमें से जाके आप डायरेक्टली इसे टर्न ऑन कर सकते हो, जहाँ पे आपको गेमिंग में काफ़ी कम पिंग मिलने वाला है। सो यहाँ पे जो वैलोरेंट गेम है हमने खेला and trust me on this, काफ़ी कम पिंग के साथ हम लोग यहाँ पे खेल रहे थे। और उसी के साथ यहाँ पे मोबाइल गेमिंग की अगर मैं बात करूँ तो कॉल ऑफ ड्यूटी गेम में यहाँ पे खेल रहा था और कोई भी लैग मुझे महसूस नहीं हो रहा था। नेटवर्क लैग बहुत ही ज़्यादा कम था और पिंग आपको इसमें काफ़ी कम मिलने वाला है। एंड जी हाँ गाइज, अगर मोबाइल गेमिंग की बात यहाँ पे कर ही दी है तो इसमें आपको बहुत ही क्रूशियल फीचर ऐसा देखने मिलता है जो है ओपन नेट सपोर्ट, जिसकी हेल्प से आप डायरेक्टली सर्वर क्रिएट कर सकते हो गेमिंग के लिए, जैसे कि डोटा हो गया या फिर कॉल ऑफ ड्यूटी हो गया या फिर काउंटर स्ट्राइक हो गया, उसके डायरेक्टली सर्वर आप क्रिएट कर सकते हो और काफ़ी कम पिंग पे ये सर्वर चलने वाले हैं। सो भाई ओपन नेट सपोर्ट भी इसमें उन्होंने प्रोवाइड किया है। एंड उसी के साथ बढ़ते इसके अगले फीचर की तरफ। सो भाई ये एक wifi 6 router है और यहाँ पे काफ़ी एडवांस उन्होंने फीचर्स दिए हैं। IoT wise भी आपको काफ़ी बढ़िया फीचर देखने मिलते हैं, जैसे कि एलेक्सा कंट्रोल। सो जी हाँ, आप इसे एलेक्सा की हेल्प से भी कंट्रोल कर सकते हो। सो बस आपको इसके एप्लीकेशन में एलेक्सा अकाउंट को लिंक करना है और यहाँ पे मैं आपको एक शॉर्ट डेमो बताऊंगा किस तरीके से एलेक्सा की हेल्प से आप इस राउटर को कंट्रोल कर सकते हो। Alexa, ask Asus router
Welcome to Asus Router. I can help you to complete many settings with simple voice. You can turn on or turn off the guest network, turn on game mode or media mode, pause the internet, match a new device, reboot or upgrade the firmware. What would you like to do?
pause the internet.
The internet will be inaccessible except Alexa-enabled devices. Still want to proceed?
Yes.
The internet access is going to be blocked now. To access the internet, just say, ask Asus router to resume the internet.
So guys यहाँ पे आप देख सकते हो मैं Amazon.in open कर रहा हूँ, Booking.com open कर रहा हूँ, बट यहाँ पे इंटरनेट एक्सेसिबल नहीं है। तो वापस हम इंटरनेट को रिज्यूम करते हैं। Alexa, ask Asus router to resume internet.
The internet access is back to normal.
So जी हाँ गाइस, जैसे आपने देखा एलेक्सा की हेल्प से भी आप इसे कंट्रोल कर सकते हो, जो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग और बढ़िया फीचर्स लगा। सो भाई यहाँ पे जो गेमिंग राउटर्स है वो भी दिन ब दिन एडवांस होते जा रहे हैं। उसी के साथ हम बात करेंगे इसमें AI mesh compatibility की। सो यहाँ पे अगर आपका ऑफिस स्पेस जहाँ पे आप ये राउटर इंस्टॉल कर रहे हो या फिर आपका घर काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और वहाँ पे कवरेज का आपको इशू हो रहा है, तो कोई भी AI compatible mesh router आप इसके साथ अटैच करके जो आपका नेटवर्क कवरेज है उसे यहाँ पे बढ़ा सकते हो। सो जी हाँ, AI mesh compatibility भी आपको इस पर्टिकुलर राउटर में देखने मिलती है। एंड उसी के साथ यहाँ पे उन्होंने Asus का AI protection pro भी इसमें प्रोवाइड किया है, जिसकी हेल्प से आप यहाँ पे पेरेंटल कंट्रोल जैसे कई सारी चीज़ें सेटअप कर सकते हो या फिर कोई भी थ्रेट्स होता है या फिर अटैक्स होते हैं उससे आप यहाँ पे बच सकते हो। सो जो AI protection pro है वो काफ़ी बढ़िया तरीके से आपके नेटवर्क को या फिर आपका जो डेटा है उसे सिक्योर रखता है। एंड गाइज जी हाँ, फाइनली हम बढ़ेंगे इसके RGB lighting की तरफ। तो जी हाँ, इसमें आपको Asus का ऑरा RGB lighting देखने मिलता है, जिसे आप एप्लीकेशन की हेल्प से कुछ इस तरीके से कंट्रोल कर सकते हो। सो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें आपको स्टैटिक मोड देखने मिलता है, जिसकी हेल्प से आप कुछ इस तरीके से लाइटिंग आपको देखने मिलेंगी। ब्रीदिंग इफेक्ट उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, जहाँ पे जो कलर्स है उसे भी आप कस्टमाइज कर सकते हो आपके हिसाब से।
वेव मोड आपको देखने मिलता है। और यहाँ पे जो नेक्स्ट मोड है वो है मार्क्यू मोड, जिसमें आप कोई भी कलर यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। और उसी के साथ यहाँ पे उन्होंने ग्रेडियंट मोड भी उसमें प्रोवाइड किया है, जिसमें आपको दो कलर की LED lights यहाँ पे रिफ्लेक्ट करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे आपको इवोल्यूशन मोड देखने मिलता है, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट LED lights यहाँ पे कंटिन्यूसली ग्लो करते रहती है। एंड फाइनली यहाँ पे सबका फेवरेट बट ऑब्वियस यहाँ पे रेनबो इफेक्ट भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो गाइस, जैसे आपने देखा यहाँ पे Asus Aura RGB lighting, different different lighting effects काफी फ्यूचरिस्टिक लुक देते हैं इस पर्टिकुलर राउटर को। और भाई राउटर दिन ब दिन बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट होते जा रहे हैं। और ये एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है Gaming Router का, जिसमें आपको इतने एन नंबर ऑफ फीचर्स उन्होंने प्रोवाइड किए। And trust me on this, ये राउटर अगर आप अभी परचेस करते हो तो भाई अगले 2-3 साल तक यहाँ पे आपको अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं है, इतने बढ़िया स्पीड्स के साथ आता है। और भाई यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इसके प्राइसिंग की, तो ये आपको मिल जाएगा 21,000 रुपीज़ की प्राइस में और इसकी अवेलेबिलिटी स्टार्ट होगी फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल से। सो भाई ये जो पर्टिकुलर राउटर है काफ़ी बढ़िया और तगड़ा Gaming Router है। और लिंक्स जो है इस पर्टिकुलर राउटर के जितने भी सारे डिटेल्स है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप कर दूंगा, और जैसे ये अवेलेबल होगा उसकी भी परचेस लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप कर दूंगा। सो गाइस बस यही था आज के वीडियो इस पर्टिकुलर Gaming Router का। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही tech रिलेटेड unboxing के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।